नमस्कार, आदाब, खुशामदीद, सत्यमेव जयते। मैं सूरज सोलंकी आपका Apni University में हार्दिक स्वागत और अभिनंदन करता हूं। दोस्तों, CET का एग्ज़ाम आपके सर पे आ चुका है, बहुत कम दिन बचे हैं। जिनको 4-5 तारीख का पेपर है उनके 7-8 दिन है, जिनको 11 तारीख को पेपर है उनके लिए 10-12 दिन है। तो यहाँ पे जो है लास्ट 10 डेज में आपको किस प्रकार CET के एग्ज़ाम में अंतिम आहुति देनी है, इस आ, मुद्दे पर हम बात करने वाले हैं। तो जो भी स्टूडेंट जुड़ रहे हैं, सबसे पहले चैनल को सब्सक्राइब, लाइक एंड शेयर कर दीजिए और उसके बाद में हम आगे बढ़ते हैं। इन चीज़ों का ध्यान रखना है कि जो लास्ट मोमेंट होता है उस प्रकार आपको उसमें किस चीज़ों का ध्यान रखना है, आपका माइंडसेट क्या होना चाहिए और किस प्रकार आपको जो है एक अंतिम आहुति के रूप में आपको ये तैयारी करनी है और रिवीजन करना है। तो आइए जानते हैं कि CET के लास्ट टाइम में हम और क्या बेहतर कर सकते हैं, किन चीज़ों का हमें विशेष तौर पर ध्यान रखना है वो देखेंगे। और ये चीज़ें आपके माइंड में होनी चाहिए चाहे कोई भी एग्ज़ाम हो। दोस्तों, कहते हैं कि कोई भी अपनी जो पारी होती है उसको स्टार्टिंग में, बिगनिंग फेज में जितना हम धीरे चलते हैं, कछुए की चाल चलते हैं, तो लास्ट में हमें तूफानी पारी खेलनी होती है। तो यहाँ पे तूफानी पारी का मतलब ये नहीं है कि लास्ट में जाके ही हम सारी एनर्जी इस प्रकार लगा दें कि सारे अपना जीवन ही अस्त व्यस्त हो जाए, अपना पूरा बायोलॉजिकल जो साइकिल है बॉडी का वो पूरा ख़राब हो जाए। हमें तूफानी पारी खेलनी है लेकिन संयमित होकर, व्यवस्थित होकर, डिसिप्लिन के साथ खेलनी है, कुछ चीज़ों को माइंड में रखते हुए खेलनी है। आइए उसके ऊपर बात करते हैं। सबसे पहले तो है कि ये जो आपका लास्ट मोमेंट है इस पर आपको क्या क्या करना है, किन किन चीज़ों का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। दोस्तों, सबसे बड़ी बात, सबसे पहली बात यह है कि आपको जो है यहाँ पे नया पढ़ना बंद कर देना है। कुछ भी न्यू कंटेंट आपको आपके पास है, कोई नई बुक है तो उसको आप बंद कर दीजिए, स्टॉप कर दीजिए जितना जल्दी हो सके, क्योंकि लास्ट मोमेंट का यही एक सूत्र है, आपको बार बार क्या करना है, रिवीजन करना है बस। तो जो भी आप नया कर नया पढ़ रहे हैं उसको बंद कर दीजिए, कोई फ़ायदा ज़्यादा आपको आउटपुट उसका रिजल्ट नहीं मिलने वाला है। दूसरा, आप कंटेंट कम कर दो। जितना आप कंटेंट कम करोगे, कंटेंट कम कब होगा, जब आप नई बुक्स लाकर या जो जो आपने पिछले 2 3 4 महीने 5 महीने में इतनी सारी बुक पढ़ी होगी, आपने आसपास ढेर लगा रखा होगा, उस ढेर को कम कर दो, बुक्स को कम कर दो। जो आपके लिए मिनिमम बुक्स है या जो आपने हाईलाइट कर रखा है या जो आपने शॉर्ट नोट्स बना रखे हैं, केवल वो ही पढ़ें, केवल शॉर्ट नोट ही पढ़ें। अगर <clears throat> इन कंटेंट और बुक्स को बढ़ाते गए बढ़ाते गए तो आपका जो है पूरा कहना इतना अधिक जो है फैलाव हो जाएगा, उसको समेटने में आपको टाइम लगेगा, तब तक एग्जाम सर पे आ जाएगा। सबसे ज़रूरी बात है आपको स्मार्ट रिवीजन करना है। स्मार्ट रिवीजन ये है कि आपको सबसे पहले तो शॉर्ट नोट्स पढ़ने हैं, ओनली शॉर्ट नोट्स। साथ में आपको ये पता होना चाहिए, स्मार्ट रिवीजन का मतलब है कि जो CET ग्रेजुएशन लेवल का पेपर हुआ है उसमें किस टॉपिक से कहाँ से कितने क्वेश्चन अधिक आए, तो उस टॉपिक पर थोड़ा ज़्यादा फोकस करना है। साथ में आपको ये भी पता होना चाहिए कि ये जो मेरा मान लो कि राजस्थान की ज्योग्राफी मेरी बहुत स्ट्रॉन्ग है, तो मुझे उस पर ज़्यादा टाइम नहीं देना है। तो ऐसे नहीं है कि आपकी स्ट्रॉन्ग पॉइंट पर भी आप लग रहे हो लग रहे हो और उस पर काम कर रहे हो, तो ऐसा नहीं करना है। साथ में क्या करना है आपको, स्मार्ट रिवीजन, शॉर्ट नोट्स और जो आपका टॉपिक कमज़ोर है थोड़ा सा जहाँ से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं तो उस पर थोड़ा फोकस करना, क्योंकि स्ट्रॉन्ग पॉइंट पे आप और काम करेंगे तो उससे बहुत ज़्यादा आउटपुट नहीं मिलने वाला है। ओनली आप अगर मॉक टेस्ट देते हैं, नेक्स्ट पॉइंट जो है आप टेस्ट सीरीज़ दे रहे हैं, अगर टेस्ट सीरीज़ आपके डिटेल्ड उसमें सॉल्यूशन है, ओनली डिटेल्ड जो मॉक टेस्ट है, मतलब केवल ऐसे नहीं है एबीसीडी आपको दे दिए और ये अपना टेस्ट सीरीज है ये देते रहो, कभी भी मत करना लास्ट मोमेंट में, आपको उसका निराशा मिलेगी, आपको उसका नुकसान होगा। जो मॉक टेस्ट डिटेल्ड सॉल्यूशन है जिसमें क्या विस्तृत विश्लेषण साथ में आंसर दे रखे हैं अच्छे से और आंसर का विस्तार दे रखा है, ठीक है, वो ही टेस्ट आपको देने हैं, वो ही टेस्ट देने हैं। या फिर आप जो है कोई मैराथन क्लास वगैरह ले सकते हैं, क्योंकि मैराथन क्लास में क्या होता है कि एक क्वेश्चन के साथ साथ में आपके दो तीन क्वेश्चन और रिवाइज हो जाते हैं। तो यही करना है, सिर्फ एबीसीडी वाले जो है मॉक टेस्ट नहीं देने और मॉक टेस्ट ज़्यादा भी नहीं देने। लास्ट मोमेंट में मॉक टेस्ट ज़्यादा मत दो, कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला है, क्योंकि इधर आप मॉक टेस्ट देंगे तो उधर एक मॉक टेस्ट में आपका सारा जो है एक यूनिट या हम कहें कि एक पूरा जो है सब्जेक्ट तैयार हो सकता है। करना बंद भी नहीं करना, साथ साथ में थोड़े थोड़े आपको चलाते रहना है। नेक्स्ट है balance between hard and easy topics. इस बात का ध्यान ऐसे रखना है कि कई बार ऐसे होता है कि मान लो मैथ है, मेरी मैथ कमज़ोर है, लास्ट टाइम में मैं सोच रहा हूँ कमज़ोर है तो इसको ही लेके बैठ जाऊँ, ये गलती कभी मत दोहराना, कभी मत करना। आपका जो हार्ड टॉपिक है, आपको लगता है कि अब मुझे इस पे इन्वेस्टमेंट करने में कोई ज़्यादा फ़ायदा नहीं होने वाला है, तो उस पर समय बर्बाद मत करो। और जो ईजी टॉपिक है, जो आप कम समय में रिवाइज करके वहाँ से आउटपुट ज़्यादा निकाल सकते हो, तो वहाँ पे आप फोकस कर सकते हो। तो इजी और हार्ड टॉपिक में आपको एक बैलेंस बनाना है, ठीक है। ऐसा नहीं है कि केवल इजी पढ़ते जा रहे हो, हार्ड को बिल्कुल छोड़ दिया, और ऐसा नहीं है कि हार्ड में फंस गए, इजी जो सिलेबस है या जो बड़ा अंबार सिलेबस है उसको बाकी को छोड़ दिया, ऐसा नहीं करना है। दोनों दोनों में बैलेंस बनाना, जितना अधिक अच्छा बैलेंस बनाओगे उतना ही अच्छा आपका आउटपुट रिजल्ट आएगा। और सबसे बड़ी बात, इन चीज़ों का तो ध्यान रखना ही है, सबसे बड़ी बात यह है कि इस दौरान स्टूडेंट के ऊपर एक प्रेशर आने लगता है, वो प्रेशर फील करने लगता है कि यार एग्ज़ाम सर पे है, इतना लंबा चौड़ा सिलेबस है। कहते हैं ना कि स्टूडेंट का सिलेबस और किसान में खेत का काम कभी भी ज़िंदगी में भी पूरा नहीं होता है, तो ये सिलेबस आपसे छूटेगा ही छूटेगा। आप मान लो हिस्ट्री पढ़ोगे तो सोचोगे पॉलिटी छूट गया, पॉलिटिक्स पढ़ोगे तो सोचोगे ज्योग्राफी छूट गया, ज्योग्राफी पढ़ोगे तो सोचोगे अब हिस्ट्री छूट गया। तो ये साइकिल है, ये चलता रहेगा, ये माइंड में हमेशा रहता है। चाहे कांस्टेबल की तैयारी करने वाला स्टूडेंट हो, चाहे आईएएस का स्टूडेंट हो, सबके ये समस्या रहती है कि सिलेबस पूरा नहीं हो रहा है, एग्जाम आ गया, प्रेशर आ गया, तो वो नींद के जो है एक क्वालिटी वाली नींद होती है, वो स्लीप टाइम है वो कम कर देता है। तो आपको पूरी एक अच्छी क्वालिटी वाली आठ घंटे की नींद लेना ही लेना है, चाहे सिलेबस छूटे चाहे कुछ भी हो। अगर इसमें आपने इसके साथ कॉम्प्रोमाइज़ कर दिया तो आपका बहुत भारी नुकसान हो जाएगा। भारी नुकसान कैसे होगा? वो ऐसे होगा कि आपने पिछले तीन चार महीने बहुत अच्छी मेहनत की, बहुत डिसिप्लिन के साथ मेहनत की, लेकिन लास्ट में क्या हुआ, आपने जो है अपना शेड्यूल बिगाड़ लिया। तो जो पिछले तीन महीने की मेहनत आपके माइंड में है तो वो धीरे धीरे क्या हो जाएगी, आउट होना स्टार्ट हो जाएगी। आप उसको रिकॉल नहीं कर पाएंगे। जितना माइंड आपका शांत रहेगा, माइंड को रेस्ट मिलेगी, उतना ही अच्छा आप रिकॉल कर पाएंगे। चाहे बाकी अब छूट रहा है, रिवीजन नहीं हो रहा है, सारी चीज़ें कवर नहीं हो रही, छोड़ दो, कोई फ़र्क नहीं पड़े, पड़ेगा। आपकी जो तीन महीने की तैयारी आपको यूज लेनी है तो आपको जो है अपने आप को सहज रखकर पूरे आठ घंटे आपको नींद लेनी है, माइंड को शांत रखना है। जितना शांत रखेंगे उतना ही अच्छा रिकॉल कर पाएंगे, उतना ही अच्छा उसका आपको आउटपुट मिलेगा। तो इन बातों का विशेष तौर पर ध्यान रखना है। अगर इस बातों पर ध्यान नहीं दिया तो आपका जो है सारी चीज़ें आपकी बिगड़ सकती है। तो नई चीज़ में मैं बता रहा था कि नया पढ़ना बंद करना है, तो यहाँ पे नया जो है आप एक पढ़ सकते हैं, वो है अपना करंट अफेयर। ठीक है, करंट अफेयर में आप नया पढ़ सकते हैं। करंट अफेयर को, क्योंकि ये करंट अफेयर अपने आप में एक समुद्र है, अपने आप में एक सागर है जो कभी पूरा होता ही नहीं है। तो इस पर थोड़ा स्मार्ट स्टडी करनी है, क्वेश्चन देखना है ग्रेजुएशन लेवल में किस लेवल के आए, वो आपने एनालिसिस किया होगा, तो ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है। अब थोड़ा सा हम जो है सिलेबस पर चर्चा कर लेंगे। सिलेबस का मतलब है कि वो टॉपिक जहां से सर्वाधिक क्वेश्चन पूछे जाते हैं। अगर राजस्थान के इतिहास की बात करें तो लास्ट मोमेंट पे इन ये जो टॉपिक है, मैं बहुत डिटेल से नहीं बता रहा हूँ और ये सब आपको भी पता है, ये आपको भी पता है, लेकिन जो मैंने CET ग्रेजुएशन लेवल का एनालिसिस पेपर किया था उसके अकॉर्डिंग बता रहा हूँ कि इन टॉपिक्स से जो है इतिहास से क्वेश्चन ज़्यादा आते हैं और इतिहास बहुत अधिक महत्वपूर्ण भी नहीं है, लेकिन ये जो टॉपिक है, ये जो टॉपिक है ये महत्वपूर्ण है, इनसे खूब सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। चाहे अठारह सौ सत्तावन की क्रांति हो, ये किसान आंदोलन हो, प्रजामंडल हो, एकीकरण हो, ये सबसे अधिक महत्वपूर्ण आप सभी को पता है कि एक या दो क्वेश्चन तो आते ही आते हैं, तीन क्वेश्चन भी आते हैं, चार चार भी आते हैं। तो इस पर थोड़ा सा आप फोकस करना है राजस्थान के इतिहास में। साथ में हम अगर आगे बढ़े ज्योग्राफी, तो ज्योग्राफी में देखो सबसे बड़ा जो टॉपिक है जहाँ से सर्वाधिक क्वेश्चन आते हैं वो है भौतिक प्रदेश। ठीक है, इस भौतिक प्रदेश में आपको कुछ भी नहीं छोड़ना है और आपने अच्छा कर भी रखा होगा क्योंकि ये बेसिक टॉपिक है। और जैसे झीलें हैं, नदियां हैं, परियोजनाओं से संबंधित खूब क्वेश्चन आए हैं CET ये ग्रेजुएशन लेवल के एग्जाम में। खनिज, खनिज से, खनिज से थोड़े उटपटांग टाइप के क्वेश्चन आते हैं, थोड़ा सा नाम एक दो हेरफेर कर देते हैं, लेकिन आप बेसिक तैयार कर लेना। और जनगणना और मृदा, ये सारे जो टॉपिक हैं ये बेसिक टॉपिक हो गए ज्योग्राफी के। आ, आगे बढ़ते हैं, राजस्थान की कला एवं संस्कृति, तो इसमें आभूषण वस्त्र जो है इससे क्वेश्चन आते हैं, मंदिर कले, पर्यटन और ये चित्र और नृत्य शैली, ये सबसे इंपॉर्टेंट है। इनसे दो तीन क्वेश्चन आते हैं, कई बार एक दो क्वेश्चन ऐसे उटपटांग आ जाते हैं, तो थोड़ा सा इन पे फोकस कर लेना है। और लोक देवता है, ये आपके अच्छे रटे हुए हैं, संत संप्रदाय हैं। तो ये मेरा बताने का टारगेट ये नहीं है कि आप जो है आपको ये पता नहीं, ये सब चीज़ें आपको पता है, लेकिन लास्ट मोमेंट पे थोड़ा थोड़ा इनको क्या करना है, कवर करना है अच्छे से, ये चीज़ें रिवाइज करनी है, क्योंकि इन चीज़ों में कन्फ्यूजन होता है और हम भूल जाते हैं। और सबसे इंपॉर्टेंट टॉपिक ही यही है, CET चाहे rsmssb board का कोई भी एग्जाम हो, सबसे अधिक इंपॉर्टेंट टॉपिक ये है और सर्वाधिक क्वेश्चन इसी से आते हैं। बाकी सारे जो है इसके सामने टॉपिक फीके पड़ जाते हैं, उनका इतना अधिक महत्व नहीं है, इससे खूब सारे क्वेश्चन आते हैं, इसलिए इसको आप अच्छे से तैयार करोगे। और राज व्यवस्था और प्रशासनिक व्यवस्था, इसमें थोड़ी सी दिक्कत हो जाती है स्टूडेंट के, लेकिन आपका जो है ग्रेजुएशन लेवल का नहीं है, ट्वेल्थ लेवल का है, तो बहुत स्लो, मतलब स्लो का मतलब है कि या हम कहें कि बहुत सतही तौर पर आपको तैयारी करनी है, बहुत सतही। ये टॉपिक दिखने में बहुत लंबे चौड़े दिख रहे होंगे, लेकिन आपको सतही का मतलब है कि ऊपरी तौर पर बहुत अधिक गहराई में नहीं जाना है और गहराई में जाने का अब टाइम भी नहीं है, तो सतही तौर पर आपको इन सारे टॉपिक को देखना है। और ये टॉपिक जो है ये फेवरेट टॉपिक रहेगा CET ग्रेजुएशन लेवल नहीं ट्वेल्थ लेवल में, ठीक है। तो अनुच्छेद जो है रट लेना है, प्रमुख प्रमुख जो इंपॉर्टेंट अनुच्छेद है रट लेना है, विशेष तौर पर जो संविधान संशोधन हुए हैं 99 से लेकर 104 तक के जो संविधान संशोधन है 3-4, इसको अच्छे से याद कर लेना। पहले भी क्वेश्चन आया है ग्रेजुएशन लेवल पे भी, इसमें भी 100% क्वेश्चन आएगा कि 102वां संविधान संशोधन क्या है, 103वां क्या है, इस टाइप में, ठीक है। पंचायती राज व्यवस्था, प्रमुख पदाधिकारी, सचिव, कलेक्टर और इनका बेसिक क्वेश्चन आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें जो है आपको अच्छे से तैयार कर लेनी है। और अगर आगे बात करें, सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि अपना जो साइंस है, साइंस की अगर हम बात करें तो साइंस में दोस्तों बहुत लंबा चौड़ा है। आपको केवल अब क्या करना है, रिवीजन करना है, रिवीजन, रिवीजन और रिवीजन, केवल रिवीजन करना है। उन टॉपिक्स का रिवीजन करना है जो सरल है, ठीक है, जो इजी है, सरल है। हार्ड में फंसना नहीं है, हार्ड वाले तरफ अब नहीं जाना है अगर आपको कॉन्फिडेंस नहीं है, क्योंकि अधिकतर जो है बीए वाले स्टूडेंट है जो साइंस से डरते हैं, तो उनको अधिक हार्ड के ऊपर जो है ज़्यादा फोकस नहीं करना है। और दोस्तों ये मेरा मानना है कि जो मैथ रीजनिंग है अब इसको आप छोड़ दीजिए, छोड़ो, छोड़ दीजिए। अगर बिल्कुल भी नहीं देखा है तो एक बार इसके जो है बेसिक कॉन्सेप्ट हैं रीजनिंग के हो चाहे जो मैथ के हो, इनके बेसिक कॉन्सेप्ट देख लो, क्योंकि ट्वेल्थ लेवल का पेपर है और ट्वेल्थ लेवल का पेपर है तो आपकी यहाँ पे बेसिक कॉमन सेंस वाली आएगी और ये कॉमन सेंस अगले सात दिन में आपका डेवलप नहीं होना है, ठीक है। इसलिए इनको आप अच्छे से अभी शॉर्ट में देख लो, काम चल जाएगा। तो इनको छोड़ दो और साइंस पे थोड़ा फोकस करना, इसके क्वेश्चन जो है खूब पूछे जाते हैं, इस पर थोड़ा अच्छे से आप फोकस कर लो। लास्ट में जो है इंग्लिश, इसमें वन वर्ड और हिंदी जो है इनके भी वन वर्ड और जो बेसिक कॉन्सेप्ट, ज़्यादा संधि विच्छेद में और अब नहीं फंसना है, जो आप रट सकते हो, जो रिवीजन कर सकते हो, दोनों का जो बेसिक नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ वाली जो एक छोटी सी किताब आती है केवल वो ही पढ़ना, अदर बड़ी बुक कोई मत पढ़ना, केवल वो ही पढ़ना दोनों में, ठीक है, दोनों में, और उससे आपका अच्छे से कवर हो जाएगा। थोड़ा सा इस पर फोकस करना है, ये इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि इसका दायरा बहुत बड़ा है और क्वेश्चन भी खूब पूछे जाते हैं, इसलिए इसका जो है लास्ट छः महीने का आप अच्छे से मोटा मोटा सतही तौर पे एक बार रिवीजन कर लेना। और हिंदी इंग्लिश में जो है ज़्यादा टाइम भी वेस्ट मत करना, क्योंकि ज़्यादा टाइम भी वेस्ट नहीं करना है। और जो छोटी सी किताब आती है वो ही आपको पढ़नी है, उससे सफिशियंट है, हंड्रेड परसेंट उससे कोई क्वेश्चन बाहर नहीं जाएगा, गारंटी है, क्योंकि वही जो है इलेवन ट्वेल्थ तक चलती है। ग्रेजुएशन लेवल पे बाहर गए हैं क्वेश्चन, लेकिन इसमें आपको यहाँ बाहर आपके क्वेश्चन नहीं जाएंगे। तो दोस्तों यही चीज़ें थी, इन्हीं चीज़ों को आपको ध्यान रखना है। और आपकी Apni University के परिवार की तरफ से आप सभी को ऑल द बेस्ट। लगे रहिए, मेहनत करिए, स्वस्थ रहिए और पूरी नींद लीजिए और अच्छी स्मार्ट स्टडी के साथ आपको तैयारी करनी है। वैसी चीज़ों का ध्यान रखना है और अपने आप को संयमित और एक डिसिप्लिन के साथ रखना है, तो अच्छे से आप जो है अपना हंड्रेड परसेंट आउटपुट आपको रिजल्ट आप जो है दे पाओगे। नहीं तो अपना हंड्रेड परसेंट अगर आपका तीन चार महीने की तैयारी है वो आपका हंड्रेड परसेंट रिकॉल आप नहीं कर पाएंगे तो आपका जो है रिजल्ट ख़राब रह सकता है। तो अपने ऊपर विश्वास रखिए, सब अच्छा होगा। और थोड़ी सी स्मार्ट स्टडी कीजिए, स्मार्ट रिवीजन करना है, स्मार्ट मॉक टेस्ट देने हैं, सारी चीज़ें स्मार्टनेस के साथ करनी है, कुछ चीज़ों को माइंड में रखते हुए, ठीक है। कहते हैं ना, अंधी दौड़ नहीं दौड़नी, डार्क हॉर्स नहीं बनना है आपको, डार्क हॉर्स नहीं बनना है, अंधी दौड़ नहीं दौड़नी है, ठीक है। इसलिए चारों तरफ से अपने जो है सारे कान पर्दे सभी खुले रखते हुए स्मार्ट स्टडी करते रहिए, स्वस्थ रहिए, मस्त रहिए। मिलते हैं ऐसे ही कुछ नई अपडेट के साथ, नए वीडियो के साथ। आठ बजे हम सारी हमारी जो है CET लाइव क्लास होती है। अब अगले कुछ दिन हम मैराथन क्लास लेंगे और दो चार दिन में अपना ऐप भी आने वाला है, तो सारी चीज़ें आपके लिए धीरे धीरे हम इस प्लेटफॉर्म पर करने वाले हैं। तो थैंक यू, गुड लक, मिलते हैं।